मतलब पहली स्क्रीन पर लोगों को देख रहे थे जिन्होंने वीडियो आन किया है और अब मुझे सिर्फ दो स्क्रीन नजर आ रही है मतलब सेकंड स्क्रीन पर भी लोग आ गए हैं एक और चीज मैं कहना चाहूंगी कि जब यहां पर मैं PPT शो करती हूं तो प्लीज आप मत लिखिये या स्क्रीन पर डिस्ट्रिबंस मत करियेगा दूसरी चीज जब आप सेशन में बैठे है और आपने मतलब वीडियो आप आउन करके बैठे है तो मेक शूर कि आप एक प्रॉपर ड्रेस में बैठे ठीक है और मैं कुछ लोगों को देखती हूं कि वह बिल्कुल सोते हुए उनका मुबाइल ऐसे उपर होता है और वो बैड पर लेटे हुए है और सेशन लेख रहे तो प्लीज आप वीडियो को आउन करके ये चीज़े ना करें या तो दिखिये आपके पास एवरी डे हमारे पास ना चॉइस होता है हमारे पास हमेशा लाइस में चॉइ ने सोता है तो याथ आप सो जाए या फिर आप पूरा शेशन अटेंग से लेकिन आप सोचेंगे एक पैर मैं सेशं में रखो एक पैर मैं बेड पर सोते है मतला वीडियो हां करके ने सेशन करूं तो प्लीज ये चीज आप मत करिये क्योंकि यहां पर स्क्रीन पर इतने सारे लोग बैठे होते हैं, तो कोई भी आप ऐसी एक्टिविटी या एक्शन ना करें, जो दूसरों के ऊपर एक नेगेटिव इंपक्ट डालें, तो एवरीडे ट्राइ यह करें कि हम लोगों को मोटिवेट करें, लोगों को इंस्पायर करें कि अगर हम लिख रहे हैं, तो आपको देख के दूसरों को भी यह चीज़ होती है, इंस्पिरेशन मिलता है कि नहीं, हमें भी लिखना है, जो भी बाते बताई गई हैं, उसको सर्पर सिक सुनना नहीं है, उसे लिखेंगे, हमारे पास नोट्स दनेंगे, हम उसको कर सकते हैं, हर एक्षन ऐसा करें, जो किसी को इंस्पायर करें, ना कि किसी को नेगीटिव करें, और ना ही किसी को देमोटिवेट करें, ओके, एगरी करते हैं, तो दोनों थम्शो करें, ओके, चलिए, और चहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट के साथ, एक नया दिन, एक नय session so I would like to welcome motivational speaker trainer life coach founder of AB Gurupul Mr. Amit Arjun Bhardwaj sir please sir welcome हमस्कार मैं Amit Arjun Bhardwaj आप सब का हार देख स्वागत करता हूँ